नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका आपके अपने YouTube channel S study Gyan पे। तो जैसा कि आप सबको पता है, हम आपकी Bsc 1st year में जो आपकी maths की बुक है एक अवकलन गणित यानी Differential Calculus, उसके एक चैप्टर आंशिक अवकलन यानी Partial Differentiation के लगातार क्वेश्चन आपको कराते जा रहे हैं। उसके ऊपर हमने काफ़ी वीडियो बना चुके हैं। अगर जो स्टूडेंट्स नए हैं इस वीडियो पर तो आप उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, हमने Playlist का सेपरेट बना रखी है, उसे आप जरूर करके विजिट कर लीजिए, सारे वीडियो देख लीजिए, क्योंकि हमने काफ़ी वहाँ पर वीडियो बना रखे हैं। और काफ़ी स्टूडेंट्स मुझसे पूछ रहे थे कि सर जो आप ये क्वेश्चंस करा रहे हैं वो कौन सी बुक से करा रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं, हम मेरे पास जो बुक है वो है नवकार प्रकाशन की, जो कि राजस्थान की ज़्यादातर यूनिवर्सिटियों में ये बुक चलती है। और आप जिस भी यूनिवर्सिटी से आप ये वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि जो मैटर है वो तो आपका बिल्कुल सेम रहता है। आंशिक अवकलन की जितने भी जो हमको मेथड बढ़ा है वो सब में सेम रहेगा। हो सकता है कुछ क्वेश्चंस अलग आ जाते हैं, लेकिन अगर आप एक बार मेथड समझ जाते हैं तो आप कोई से भी क्वेश्चंस यहाँ पर कर सकते हैं। इसलिए हमारे यहाँ पर maths में जरूरी क्या होता है, केवल मेथड समझना होता है। अगर आपको मेथड आता है तो आप कोई सा भी क्वेश्चन यहाँ पर कर सकते हैं और इन क्वेश्चनों से भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और यही क्वेश्चन ज़्यादातर यूनिवर्सिटियों की किताब में भी होते हैं। तो आइए आज के जो हम वीडियो पर बात करते हैं। तो जैसे कि आप सब यहाँ पर देख सकते हैं, ये क्वेश्चन है जो कि आपकी बुक का ही क्वेश्चन है कि if z equal to tan inverse y upon x then prove that. हमको यहाँ पर क्या करना है, ये प्रूफ करना है, ये चीज़ यहाँ पर हमें प्रूफ करनी है। Delta two z upon del x square plus में डेल टू जेड अपॉन में del y square equal to zero. अब जो स्टूडेंट्स लगातार हमारे क्वेश्चन यहाँ पर करते जा रहे हैं उन सबको पता है कि अभी हमें यहाँ पर क्या करना है, कि हमारे यहाँ पर फंक्शन दे रखा है कि सबसे पहले तो हमें क्या करना होगा, x के सापेक्ष आंशिक अवकलन करना होगा इस z का, फिर हमें पुनः अवकलन करना होगा क्योंकि यहाँ पर x स्क्वायर है, यानी हमें इसका पुनः अवकलन करना होगा, यानी दोबारा इसका अवकलन करना होगा। उसके बाद में आपको क्या करना होगा, इसी z का आपको y के सापेक्ष अवकलन करना है, फिर इसी का दोबारा y के सापेक्ष अवकलन करना है और दोनों को प्लस कर देना। और अगर आपकी जीरो आंसर आ जाता है यहाँ पर तो आपका क्या है, ये जो आपका क्वेश्चन है वो प्रूफ हो जाता है। तो आज इसे हम और क्वेश्चंस करने वाले हैं, तो आप बिल्कुल इस वीडियो को ध्यान से जरूर देखिएगा, जो कि आज का आपका वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप इसे विदाउट स्किप करें इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो जैसे कि आपको यहाँ पर एक फंक्शन दे रखा है z equal to tan inverse y upon x, इसे हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लेते हैं। सबसे पहले हमें जो आपको मेथड पढ़ाएगी, सबसे पहले हमें एक्स के सापेक्ष आंशिक अवकलन करना होगा, ठीक है, यानी जो आपको Partial Differentiation करना होगा एस के टू। तो जैसे del z upon del x, आप सबको टेन इनवर्स का फॉर्मूला याद ही होगा, हम काफ़ी वीडियो से आपको पढ़ाते भी जा रहे हैं कि वन अपॉन में one plus y upon x square. आप सबको पता है इसका जो फॉर्मूला होता है वन अपॉन में वन प्लस एक्स स्क्वायर होता है। इस एक्स की जगह ये क्या पूरी वैल्यू दे रखी है वाई अपॉन एक्स, तो हम यहाँ पर पुट कर देते हैं। अब हमें इसके अंदर का भी अवकलन करना होगा। आप सबको पता है अगर हम एक्स के सापेक्ष आंशिक अवकलन कर रहे हैं और वहाँ पर नीचे है तो यहाँ पर क्या होगा, इसका अवकलन minus y upon x square, ठीक है। इतना I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब हम आगे बात करते हैं।
उसके बाद क्या होगा, जो आपकी ये एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर यहाँ पर इंटू हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर प्लस में वाई स्क्वायर आपके है ही, और जो आपके नीचे एक्स स्क्वायर रहेगा ऊपर चल जाएगा, यहाँ पर है, और इंटू में माइनस वाई अपने स्क्वायर आपके बचता है। यहाँ पर एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर आपकी क्या है कट जाएगा, तो यहाँ पर आपकी क्या बचेगा minus y upon x square plus y square. फिर अब आगे हम बात करते हैं, आप सबको पता है अब हमें क्या क्या करना होगा, पुनः एक्स के सापेक्ष आंशिक अवकलन करना होगा, यानी again partial differentiation with respect to x करना होगा। यहाँ पर सबसे पहले क्या आपका delta two z upon del x square, क्योंकि हम एक्स के सापेक्ष यहाँ पर आंशिक अवकलन कर रहे हैं। अब आप सबको पता है अगर हम एक्स के सापेक्ष आंशिक अवकलन कर रहे हैं तो वाई हमारे क्या है यहाँ पर अचर है, तो हम यहाँ पर बाहर अचर को और साथ में माइनस को बाहर छोड़ देते हैं। अब हमें केवल किसका करना होगा अवकलन, केवल एक्स के सापेक्ष आंशिक अवकलन करना है। तो यहाँ पर आप सब देख सकते हैं हमारे यहाँ पर क्या बचा, केवल one upon x square plus y square, क्योंकि हमने माइनस वाई को तो बाहर छोड़ दिया, तो आपके क्या बचा one upon x square plus y square. अब आप इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान से समझिएगा कि जो कि आपके आने वाले मैथ्स में जब भी, भी आप पढ़ेंगे तो आपको ये ध्यान रखना होगा जब भी, भी आप आंशिक अवकलन यहाँ पर पढ़ेंगे। तो यहाँ पर क्या है, अगर आप एक्स के सापेक्ष आंशिक अवकलन कर रहे हैं तो आप सब जानते हैं अगर एक्स के सापेक्ष आंशिक अवकलन कर रहे हैं तो वाई क्या है यहाँ पर हमारा अचर है, तो हम यहाँ पर क्या एक फॉर्मूला लगा सकते हैं। अगर ये नॉर्मल अवकलन वाला होता तो शायद हम ये फॉर्मूला नहीं लगा पाते, लेकिन अगर यहाँ पर आंशिक अवकलन है तो आप देख सकते हैं हम यहाँ पर ये फॉर्मूला लगा सकते हैं वन अपॉन एक्स का। ये मैंने पहले भी काफ़ी जो वीडियो में आपकी ये फॉर्मूला लगाया काफ़ी क्वेश्चनों में कि आपके वन अपॉन एक्स का क्या होता है minus one upon x square, क्योंकि यहाँ पर वाई अचर है इसलिए आप ये फॉर्मूला लगा सकते हैं माइनस में वन अपॉन में x square plus y square तो आपका है ही, इसके ऊपर क्या है होल स्क्वायर, क्योंकि आपने आप कौन सा फॉर्मूला लगाया है minus one upon x square का, तो ये आपके आ जाता है। उसके बाद और अगर आप इसे नॉर्मल तरीके से भी करना चाहते हैं कि सर हमें तो बिल्कुल नॉर्मल तरीके से करना है, तो आप भी एक फॉर्मूला और लगा सकते हैं जो मैंने पहले भी कई वीडियो में बताया, ए अपॉन बी का क्या है। जैसे कि आप सबसे पहले आपको नीचे बी स्क्वायर, फिर बी को ऊपर छोड़ के ए का अवकलन, फिर माइनस में फिर ए को छोड़ के बी का अवकलन, वो वाला फॉर्मूला भी आप शायद तो ट्राई कर सकते हैं। इसके जो नेक्स्ट क्वेश्चन है अभी इसके बाद में हम एक नेक्स्ट क्वेश्चन कराने वाले, उसमें हम वो फॉर्मूला लगा के देखेंगे। सबसे पहले हम आपको दोनों ही मेथड बता देते हैं जिससे आपको दोनों ही समझ में आ जाए। यहाँ पर क्या ये आ गया, अब हमें इसका अवकलन अंदर का करना होगा तो क्या होगा आपका टू एक्स हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है वाई अचर है तो ये जीरो हो जाएगा। और जब हम इसे यहाँ पर इंटू करते हैं तो ये माइनस माइनस आपके प्लस हो जाता है, ये आपके टू एक्स वाई हो जाता है, और अपॉन में आपके x square plus y square का होल स्क्वायर बचता है। ये आपकी क्या है इक्वेशन नंबर टू। तो हमने एक तो जो आपका मेथड वो क्या आपका सॉल्व कर चुके हैं, जैसा कि हमने शुरुआत में आपको मेथड बढ़ाया था कि delta two z upon del x square, तो हम अब निकाल चुके हैं। अब हम क्या निकालेंगे, delta two z upon del y square निकालेंगे, फिर दोनों को प्लस कर देंगे। तो सबसे पहले हमें जो आपकी इक्वेशन नंबर फर्स्ट थी, अब उसी का क्या करना होगा, वाई के सापेक्ष आंशिक अवकलन करना होगा इक्वेशन नंबर फर्स्ट का, ये ध्यान रखिएगा। एक बार मैं आपको इक्वेशन नंबर फर्स्ट दोबारा दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं ये आपकी इक्वेशन नंबर क्या फर्स्ट है, तो हमने ये मेथड तो सॉल्व कर लिया, अब हम ये मेथड सॉल्व करेंगे। तो अब इसका हम क्या है वाई के सापेक्ष आंशिक अवकलन करेंगे।
तो जैसे ही हम समीकरण फर्स्ट का y के सापेक्ष आंशिक अवकलन करते हैं तो इसका वन अपॉन में one plus y upon x square जो कि टेन इनवर्स का फॉर्मूला होता है इंटू में। अब आप यहाँ पर ये चीज़ देखिएगा कि अगर हम y के सापेक्ष आंशिक अवकलन कर रहे हैं वो ऊपर है तो आपके इंटू में क्या है वन अपॉन एक्स, जो कि यहाँ पर क्या है अचर है, इसलिए यहाँ पर वन अपॉन एक्स आ जाएगा। ये तो अब आप इतने क्वेश्चन कर चुके हैं कि आपको अभी पता चल ही गया होगा। उसके बाद आपको डेल टू जेड अपॉन में डेल वाई इक्वल टू यहाँ पर क्या है आपके एक्स स्क्वायर इधर से इंटू होएगा प्लस वाई स्क्वायर और एक्स स्क्वायर ऊपर चल जाएगा आपके इंटू में वन प्लस एक्स है ही। उसके बाद में क्या है आपकी ये एक्स स्क्वायर एक्स से कट जाएगा तो यहाँ पर आपके एक्स एक्स बचेगा और अपन में x square plus y square है ही आपके। उसके बाद क्या करना होगा हमें अब इसका दोबारा पुनः वाई के सापेक्ष आंशिक अवकलन करना होगा, यानी again partial differentiation with respect to y करना होगा। तो जैसे हम इसका दोबारा पुनः अवकलन करते हैं y के सापेक्ष तो आप देखते हैं यहाँ पर del two z upon del y square आ जाता है। अब यहाँ पर हम y के सापेक्ष आंशिक अवकलन कर रहे हैं तो आपका x क्या है यहाँ पर अचर, इसे हम बाहर छोड़ देते हैं। अब वही फॉर्मूला जो ऊपर हमने लगाया था one upon minus one upon x square वाला यहाँ पर हम फॉर्मूला लगा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या हमारा एक्स अचर है। जैसे माइनस वन अपॉन में x square plus y square का होल स्क्वायर जैसे हमने लगा दिया इंटू में आपकी क्या है एक्स क्या है यहाँ पर अचर है तो जीरो प्लस में और वाई स्क्वायर का टू वाई हो जाएगा। अब आगे हम बात करते हैं, जैसे फिर हम उसको अंदर से इंटू कर देते तो आपकी यहाँ पर minus two x y upon में x square plus y square का होल स्क्वायर आ जाता है, जो कि आपकी क्या है इक्वेशन नंबर थर्ड। अब हमने यहाँ पर del two z upon del y square भी निकाल लिया और del two z upon del x square भी हमने वहाँ पर निकाल लिया था। अब हम इन दोनों को क्या कर देते, प्लस कर देते, जैसे कि आपको ये शुरुआत में दे रखा था। अब हम इसे प्लस कर देते तो वो तो क्या था आपके पॉजिटिव में था, ये यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो, और ये क्या है आपके माइनस में, तो यहाँ पर हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि दोनों क्या सेम है, तो यहाँ पर ये कट जाएगा और जो आपका फाइनल जो यहाँ पर आंसर था आपका यहाँ पर del two z upon del x square plus del two z upon del y square वो आपकी क्या है इक्वल टू जीरो आ जाएगा। और ये क्या हमें प्रूफ करना था, जैसे कि हमने आपको शुरुआत में बताया था। तो ये जो आपका ये आपका क्वेश्चन बिल्कुल ईजिली तरीके से सोल्व हो गया। एक बात तो आप, आप सीखे हो, अगर आपको फॉर्मूले पता है तो आप टोटल क्वेश्चंस कर सकते हैं। काफ़ी स्टूडेंट्स के मेरे को कमेंट भी आ रहे थे, एक बार आप भी कमेंट करके बता दीजिएगा कि मैं एक बार पूरे अवकलन और जो आपके समाकलन के हैं इन सब के जो फॉर्मूले होते हैं, जितने भी फॉर्मूले होते हैं उसके ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, जिससे कि अगर आपको एक बार फॉर्मूले रिवाइज हो जाएंगे तो आपकी एक बार अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। इसलिए मैं एक फॉर्मूले के ऊपर वीडियो बनाने की सोच रहा हूँ। एक बार आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि इस पर वीडियो बनाना है या नहीं बनाना। तो यहाँ पर क्या आपका ये प्रूफ हो गया। चलो अब हम इसी मेथड पर एक और क्वेश्चन आपका लेते हैं जो कि आपका बुक का क्वेश्चन है। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं जो है कि आपके है if z equal to log x square plus y square plus tan inverse y upon x, तो then proof date हमें क्या सिद्ध करना है। यहाँ पर वही सेम चीज़ del two z upon del x square plus del two z upon del y square यहाँ पर हमें प्रूफ करना है। जैसे हम यहाँ पर क्वेश्चन करते जा रहे हैं, आप भी यहाँ पर अपने घर पे इसे क्वेश्चन को जरूर सॉल्व करते जाइएगा, क्योंकि अब हमने इतने क्वेश्चंस करा चुके हैं कि आपके यहाँ पर अच्छी प्रैक्टिस हो चुकी है। अब आप, आप आंशिक अवकलन के बिल्कुल माहिर हो चुके हैं। यहाँ पर क्या आपके पहले तो हमें यहाँ पर सेम एक वैल्यू आती थी, लेकिन आपके आपके यहाँ पर लॉग भी आ रहा है, आपके टेन इनवर्स भी आ रहा है। अब इनसे हम दोनों को ही साथ साथ यहाँ पर सॉल्व करते चलेंगे तो वो जो आपके बिल्कुल ईजी होने वाला है। यहाँ पर क्या आपकी जो फंक्शन है वो दे रखा है, जो कि हमें हमारी इक्वेशन नंबर फर्स्ट है।
अब यहाँ पर क्या होगा आपके, जैसे कि आप देख सकते हैं इस फंक्शन का हम यहाँ पर अवकलन करते हैं डेल टू जेड अपॉन में डेल एक्स इक्वल टू, यहाँ पर लॉग का फॉर्मूला आपकी क्या होता है वन अपॉन में x square plus y square, जो कि लॉग की वैल्यू रहती है वो नीचे चल जाती है, आप सबको होता है अवकलन में। फिर एक्स स्क्वायर का क्या होगा टू एक्स होगा, वाई यहाँ पर अच्छा रहे तो जीरो होगा, प्लस में टेन इनवर्स का जैसे अभी थोड़ी देर पहले आपको क्वेश्चन कराया वन प्लस वाई अपॉन का है एस का होल स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद में आपके अंदर का अवकलन करते हैं तो minus y upon x square, क्योंकि यहाँ पर आप एक्स के सापेक्ष आंशिक अवकलन कर रहे हैं। उसके बाद नेक्स्ट सिस्टम में चलते हैं तो del two z upon del x. अब यहाँ पर चीज़ देखिएगा टू एक्स यहाँ पर आपके अपॉन में x square plus y square plus का निशान। उसके बाद में क्या होगा आपके यहाँ पर जो एक्स स्क्वायर यहाँ से इंटू हो जाएगा तो x square plus y square हो जाएगा और एक्स स्क्वायर आपके ऊपर चल जाएगा, इंटू में minus y upon x square आपके है ही। फिर आगे हम बात करते हैं यहाँ पर del two z upon del x और ये टू एक्स आपके यहाँ पर है x square plus y square, और यहाँ पर क्या है आपके प्लस जो आपके माइनस है ये प्लस से इंटू हो जाएगा तो माइनस में वाई अपॉन का, जैसे कि आपके आपके क्या एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर स्क्वायर कट जाएगा तो माइनस वाई अपॉन में x square plus y square आपके बचता है। अब यहाँ पर आप इन दोनों का क्या ले सकते हैं, हम एलसीएम ले सकते हैं, तो आप देख सकते हैं x square plus y square two x minus y हो जाता है। अब हमें क्या ये फंक्शन तो आ गया हमारा, अब अब इसी का क्या करना होगा, हमें इसके सापेक्ष पुनः अवकलन करना होगा, जो हमारा मेथड है उसी के सापेक्ष हमें क्या करना होगा, इसका पुनः अवकलन करना होगा। तो यहाँ पर क्या आपके del two z upon del x square equal to, जैसे कि आप देख सकते हैं कि आपके अब मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि सबसे पहले हमने वहाँ पर दूसरा फॉर्मूला करा था, लेकिन अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो आपके x square plus y square का होल स्क्वायर जो आपके ए अपॉन बी ए वाला जो मैंने आपको कहा था वहाँ पर हम आने वाले क्वेश्चन में अभी करेंगे। तो यहाँ पर क्या आपके बी का स्क्वायर जैसे कि आपके यहाँ पर है तो इसका क्या स्क्वायर हो जाएगा। उसके बाद आपके इस वैल्यू को यहाँ पर छोड़ेंगे और इसका अवकलन करेंगे तो यहाँ पर आपके टू एक्स का क्या होगा, इसके सापेक्ष टू होगा माइनस में वाई का क्या होगा जीरो होगा माइनस में। उसके बाद में क्या है आपके ये जो माइनस है ये आपके फॉर्मूले का है। फिर इसके बाद में क्या हमें टू एक्स माइनस वाई को छोड़ना होगा और एक्स स्क्वायर का क्या होगा आपके टू एक्स होएगा और वाई स्क्वायर का प्लस जीरो होगा। फिर आगे हम बात करते हैं यहाँ पर plus two y square minus में आपके क्या है यहाँ पर जो टू एक्स इधर से इंटू होएगा ना माइनस फोर स्क्वायर और आपके यहाँ पर टू एक्स वाई से होएगा तो प्लस के टू एक्स वाई। तो आपको ये वैल्यू समझ में आ गई होगी। अब क्या होगा आपके जो ये two x square minus four square तो आपकी ये माइनस टू एक्स स्क्वायर में बदल जाएगा। इसे आगे हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर आपके नेक्स्ट सिस्टम में क्या है two y square minus two x square plus two x y upon में एक्स स्क्वायर प्लस वाई का होल स्क्वायर जो बचता है ये आपकी इक्वेशन नंबर टू है। अब ये हमारे पर हमने del two z upon del x square तो निकाल लिया, अब हम क्या निकालेंगे यहाँ पर del two z upon del y square. इसके लिए क्या करना होगा, हमें उसी समीकरण नंबर फर्स्ट जो आपकी शुरुआत में थी उसका क्या करना होगा, वाई के सापेक्ष आंशिक अवकलन करना होगा। तो आप सबको पता है जो आपकी शुरुआत में क्या दे रखा था वहाँ पर लॉग, तो लॉग का क्या हो जाता है वन अपॉन में x square plus y square. फिर इसके अंदर का यहाँ पर क्योंकि हम वाई के सापेक्ष कर रहे हैं तो ये जीरो यहाँ पर टू वाई प्लस में वहाँ पर क्या था आप वहाँ पर जाके देख लीजिएगा आपकी इक्वेशन नंबर फर्स्ट में टेन इनवर्स का क्या होगा वहाँ पर वन अपॉन में वाई अपॉन एक्स का होल स्क्वायर इंटू में, अगर हम यहाँ पर वाई के सापेक्ष कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर वाई ऊपर है इसलिए इंटू में वन प्लस एक्स आ जाता है। उसके बाद में क्या होगा आपके टू वाई अपॉन में x square plus y square plus में, अब आप यहाँ पर देखिएगा कि जो आपके एक्स स्क्वायर यहाँ पर इंटू हो गया प्लस में वाई स्क्वायर, एक्स स्क्वायर ऊपर जाएगा तो एक्स स्क्वायर इंटू में वन अपॉन एक्स बचता है।
जो कि आपके यहाँ पर क्या है टू वाई प्लस में, अब इसका हमें एलसीएम ले लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक्स स्क्वायर से एक्स काट देते हैं तो आपको क्या बचता है two y plus x x square plus y square. अब हमें क्या करना होगा, इसी का पुनः वाई के सापेक्ष आंशिक अवकलन करना होगा, again partial differentiation with respect to y करना होगा। तो जैसे हम वही फॉर्मूला ए अपॉन बी का लगाते हैं तो del two z upon del y square आपके अपॉन में x square plus y square का होल स्क्वायर आपके यहाँ आपके ऊपर x square plus y square, क्योंकि अब हमें इसे छोड़ना होगा। यहाँ पर क्या है आपके टू वाई का क्या हो जाएगा टू हो जाएगा, क्योंकि हम यहाँ पर वाई के सापेक्ष आंशिक अवकलन कर रहे हैं, और एक्स का क्या होगा आपका जीरो, फिर माइनस जो आपका फॉर्मूले का। अब यहाँ पर आपको टू वाई अपॉन एक्स को छोड़ना होगा, और जैसे आप इसका अवकलन करते हैं तो एक्स स्क्वायर का क्या होगा जीरो होगा, तो यहाँ पर आप वाई के सापेक्ष आंशिक अवकलन कर रहे हो, वाई स्क्वायर का क्या हो जाता है टू वाई हो जाता है। जब इससे हम आगे सॉल्व करते हैं तो आपके del two z upon del y square equal to two x square plus y square बचता है, माइनस में टू वाई कोष्टक में टू वाई प्लस एक्स बचता है, अपॉन में x square plus y square का होल स्क्वायर बचता है। अब यहाँ पर क्या टू एक्स इंटू आएगा तो यहाँ पर two x square plus two y square minus में आपके टू, अब यहाँ पर two y two y into होता है minus four y square minus में टू एक्स वाई, ठीक है। इतना ही आपको समझ आ गया, बिल्कुल सिंपल यहाँ पर थ्योरम चल रही है आपकी बिल्कुल। उसके बाद में आपके यहाँ पर जो आपके two y square minus four square है, ये आपके minus two y y square बन जाएगा। अब इसे हमने आगे क्यों लिखा है, क्योंकि जो आपको शुरुआत में del two z upon del square था उसमें वाई स्क्वायर आगे था, हमें वहाँ पर उसकी जैसे सेम बनाना होगा जिससे क्या हमारा वहाँ पर प्लस हो सके, इसलिए यहाँ पर आप माइनस टू वाई स्क्वायर को आप आगे लिखिएगा। उसके बाद में आपके two x square minus two x y upon में आपकी क्या है x square plus y square का होल स्क्वायर। अब हमें क्या करना होगा, उसके जैसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा, यहाँ पर इस माइनस को क्या होगा कॉमन ले लेना होगा। माइनस को जैसे कॉमन ले लेंगे तो आपके जो केवल वहाँ पर बाहर का माइनस का फर्क रहेगा और जो आपके अंदर की वैल्यू वहाँ पर आपके वो सेम जैसी रहेगी। तो जैसे आप माइनस यहाँ पर कॉमन लेते हैं तो क्वेश्चन में two y square minus two x square plus two x y बचता है, अपन में x square plus y square का होल स्क्वायर बचता है। तो ठीक है, अब हमने यहाँ पर क्या del two z upon del square भी निकाल लिया और del two z upon del y square भी निकाल लिया। अब हम इसे क्या कर देते हैं प्लस कर देते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं वहाँ पर क्या शुरुआत में वैल्यू क्या थी del two z upon del square की यही थी, और यही अभी हमने यहाँ पर कोष्टक माइनस कॉमन लेते हैं यहाँ पर बनाया, और जो आपकी ये माइनस था कॉमन बाहर आके यहाँ पर माइनस है, क्योंकि यहाँ पर प्लस और माइनस क्या हो जाता है आपके माइनस हो जाता है। अब आप सब देख सकते हैं ये दोनों क्या हो गए सेम हो गए, तो इससे हम क्या है काट सकते हैं। तो इससे आपका क्या फाइनल आंसर क्या बचता है, जो फाइनल आंसर आपके del two z upon del square plus del two z upon del y square के इसके काटने से क्या होता है जीरो आता है, जो कि आपको क्या है प्रूफ करना था, ये चीज़ आपको प्रूफ करनी थी, आपका क्या हो गया इतनी सिद्धम हो गया। तो इस तरह आज की जो हमने ये एक मेथड पे क्या दो क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर सॉल्व करे। अब आप भी लगातार क्वेश्चंस करते जाइए। अब जो आगे नेक्स्ट वीडियो में हम और भी क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, तब तक के लिए मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा। मेरी शिकायत है आप सबसे कि आप इस वीडियो को लाइक नहीं करते, आप सब वीडियो देखते हैं लेकिन आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो इस वीडियो को लाइक नहीं करते, और कमेंट भी आप जरूर करना ना भूलें। और बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो हमें कमेंट भी करते हैं, पॉजिटिव कमेंट भी करते हैं, उनका शुक्रिया। तो आप भी और भी जो स्टूडेंट्स कमेंट नहीं करते प्लीज़ कमेंट जरूर कीजिएगा। और अगर आपने पहले की वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, हमने Playlist बना रखी है, आप उसे विजिट करते जाइए। और जितने भी आने वाले वीडियो है हमारे उस पर ही आने वाले। तब तक के लिए पढ़ते रहिए और सीखते रहिए।